उत्रप्रदेश के बरेली में एक यूबक की थपड मारने के विबाद में दिन दहाडे हत्या कर दी गई यूबक की हत्या से छेत्र में संसनी मच गई सूचना पर पहुंची पुलिस ने शबको कब जिमने कर मामले की जाच सुरू कर दी है पुलिस के मताबिक शुबास नगर थाना शेत्र के अनूपम नगर के रहने वाले विसाल उम्र 23 बरस पुत्र मुल्लू की उसके घर में घुसकर गोली मार कर हत्या कर दी गई घटना के पीछे की बज़े रंजिस बताई जा रही है अमरतक विशाल की दादी का कहना है कि विशाल कस्यप साधियों में शहालक का काम करता था दो महीने से चुट्टी पर था विसाल की बुए राखी बान कर चली गई विसाल बोला बुए को बुला लाओ खाना खा लेगी लड़की को बुलाने चली गई तबी, भोलू कस्यप, छोटू कस्यप, लल्ला कस्यप, दीपक कस्यप ने घर में घुसकर गोली मार कर हत्या कर दी SSP सत्यार्थ अनीरूद पंकस ने बताया कि मिलतक के पिता से पूस्तास में पता चला कि उनके रिस्ते के चाचा दुआरा ये हत्या की गई है अभी तक घटना के संबन्द में पीडित पक्ष से तहरीर नहीं मिली है, पूस्तास में ये पता चला है कि मिलतक के पिता के ममेरे भाई को थपड मानने को लेकर विवाद हुआ था इस बात को लेकर दोनों में विवाद था, पुलिस जांच कर रही है, हत्या करने का क्या कारण है, हत्यारों को पकड़ने के लिए टीम लगा दी गई है ये पता चला है मिलतक के पिता से बातशीत करने पर, क्योंकि अपने ही परिवाद के एक उनके रिष्टे में चाचा जो लगते हैं, उनके दाया याद तकी गई है, अभी तहरी प्राप्त होते ही, इस पर आपको आप चारी जांगाई भी जा सकी इनके बीच में आपस में चार पाच मुहीने पहरे थपड़ मारने को लेकर एक विवाद हुआ था, जमरे तक है उसके पिता के भाजे को, उनके मां मेरे भाई को आरोपी द्वारा थपड़ मारा गया था, इस बात को लेकर के दोनों के बीच तनाव था, फिलहाल तहरीर मि के उपरां थी, कोई प्रमारी जनकरी इस बारे में प्राफ तो पहुआ है। मारे गाए, जारे, का करो हुआ है। नाम मताओ? मानवान को दोलूगा, जोट उख टुगा, एक लल्ला, आफ दीपक रिस्टार हैं रहे हैं। यह कौन लोग हैं, आप जानते हैं पहले से? पहले से कच्छाब हैं। आप एको रस्ते लिखते हैं। अब तम बेटा मेरा कोई नाय दुसमों नाय तो कोई नाय लगते तो लगते तो लगते तो लगते तो लगते तो सिरफ द्याव करो मैंने नाती कुटाई किसे आई आई तो उसे कर डड़ाई डारी जाने तो उसे लड़ रहा हूँ आपको लड़ते क्या करता था है क्या करता विशाल क्या काम करता था विशाल विशाल सारे को काम करता तो अब दो मैंना से छुट्टी छुट्टी देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर